Hello friends, welcome to for आपकी सक्सेस 0.0। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चन मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस लेकर आई हूँ, जो 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। यहाँ ऑल सब्जेक्ट्स लिखा है, मतलब एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जैसे क्वेश्चंस की ज़रूरत होती है उन सारे क्वेश्चंस का एक सीरीज़ है। तो चलिए हम इस सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हमने इतिहास से यह सीखा कि हमने इतिहास से कुछ भी नहीं सीखा। यह सेंटेंस किसके द्वारा कहा गया है? तो ये कहने वाले थे जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, hundred years war यानी सौ साल की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बायोडीजल के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? तो इसके उत्पादन में अपनाई जाने वाली प्रक्रिया को कहते हैं ट्रांस एस्टेरिफिकेशन, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, ट्रांस एस्टेरिफिकेशन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलती है? तो किसकी उपस्थिति के कारण? वर्ण किल्वक, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, अग्निशमन वस्त्र किससे बना होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी एस्बेस्टस। एस्बेस्टस से क्या बना था? अग्निशमन वस्त्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बिहार में सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो बिहार में सबसे अधिक जूट किशनगंज में उत्पादित किया जाता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, अंतरराष्ट्रीय व्यापार का उद्देश्य है, यानी अंतरराष्ट्रीय व्यापार क्यों किया जाता है? तो इसका उद्देश्य होगा राष्ट्रीय आय बढ़ाने के लिए अंतरराष्ट्रीय व्यापार किया जाता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित एक शीतल महासागरीय धारा है कौन सी, यानी निम्नलिखित में से एक शीतल महासागरीय धारा कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा कैनरी धारा। कैनरी धारा एक शीतल महासागरीय धारा है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद पंद्रह के अनुसार राज्य किन आधारों पर किसी नागरिकों के विरुद्ध मतभेद नहीं कर सकती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी उपयुक्त तो सभी ऑप्शन जितने सारे दिए गए हैं, जाति के आधार पर, मूल वंश के आधार पर और जन्म के आधार पर इसमें भेदभाव नहीं किया जा सकता है किसी भी नागरिक के साथ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, देसी रियासतों के एकीकरण का श्रेय किसको जाता है? तो इसके एकीकरण का श्रेय जाता है सरदार पटेल, यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, दूध में वसीय तत्व कम हो जाता है, यानी किस मौसम में दूध में वसीय तत्व कम हो जाता है? तो वो मौसम में बरसात के मौसम में दूध में वसीय तत्व कम हो जाता है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का अपना कोई उपग्रह नहीं है? या ऑप्शन आंसर में दिया गया है नहीं है, यानी किस ग्रह के पास अपना कोई उपग्रह नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा बुध और शुक्र। बुध और शुक्र के पास अपना कोई उपग्रह नहीं होता है, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, Industrial Development Bank of India किस बैंक की एक शाखा है, यानी किस बैंक का ब्रांच है? कौन सा bank? Industrial Development Bank of India. तो ये किसका है? Reserve Bank of India. D इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विश्व का सर्वाधिक प्रचलित धर्म कौन सा है? तो विश्व का सबसे प्र, प्रचलित धर्म है ईसाई धर्म। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से किस संस्था का मुख्यालय पेरिस में है? तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर किससे प्राप्त होता है? पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण तत्व किससे प्राप्त होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी यानी सर्वाहारी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस घटक ने भारत की विदेशी मुद्रा भंडारण की वृद्धि में प्रमुख योगदान दिया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष विदेशी निवेश के द्वारा ही भारत में विदेशी मुद्रा भंडारण में वृद्धि हुई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के किस गृह से स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर होगा कछवाहा, यानी कछवाहा कौन थे? राजपूत थे, जहां से अकबर ने अपना वैवाहिक संबंध स्थापित किया था राजपूतों के साथ। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है नाइनटीन, दक्षिण भारतीय शासक जिसके राज्य में रेशम उत्पादन को कृषि उद्योग के रूप में प्रवेश किया गया था, तो कौन थे वो? तो वो थे हैदर अली, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है question number twenty, Heads and Tale उपन्यास के लेखक हैं, यानी हेड्स एंड टेल्स एक उपन्यास है जो किसके द्वारा लिखी गई है? वो लिखी गई मेनका गांधी के द्वारा, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, भारत में विदेशी आंदोलन किसके दौरान प्रारंभ हुआ था? विदेशी आंदोलन किसके दौरान प्रारंभ हुआ था? तो वो बंगाल विभाजन विरोधी आंदोलन के दौरान प्रारंभ हुआ था। कौन सा आंदोलन? विरोधी विदेशी आंदोलन। बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू, बाबर की लाश उसकी इच्छा अनुसार कहाँ दफनाई गई थी? तो बाबर की लाश उसकी इच्छा अनुसार काबुल में दफनाई गई थी। ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, देवदार के पेड़ आमतौर पर किन जंगलों में पाए जाते हैं? तो देवदार के पेड़ पाए जाते हैं सदाबहार कटिबंधीय वनों में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, अन्नपूर्णा पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? तो अन्नपूर्णा पर्वत शिखर बी नेपाल में स्थित है, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी।
आज का हमारा नेक्स्ट टाइम लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा विकल्प हंग पार्लियामेंट को परिभाषित करता है? कौन से पार्लियामेंट को? हंग पार्लियामेंट को परिभाषित करता है। तो वो कौन सा है? एक ऐसा संसद जिसमें किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत ना मिले, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो हमारा यहीं ख़त्म होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट में बताएं। चलिए हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.